नमस्ते, मैं हूँ Nivedita Bhattacharya और आप मुझे देख रहे हैं Film Ki Baat पे। सजीव जी के साथ काफी इंटरेस्टिंग वार्तालाप की हमने और यदि आप इच्छुक हैं तो आप भी हमारी वार्तालाप आइए और सुनिए।
Hello all, welcome to Film Ki Baat guest in the house show. आज की हमारी जो गेस्ट हैं वो हैं जानी मानी एक्ट्रेस Nivedita Bhattacharya, जिनको हम रिसेंटली bambai meri jaan जैसी सीरीज में और The Vaccine War जैसी फिल्म में देख चुके हैं। इनका, इनको हम काफ़ी सालों से देख और सराह रहे हैं, बहुत लंबे समय से सीरियल्स में भी हम इन्हें देख चुके हैं, बहुत सारी फिल्मों में जैसे क्या कहना हम इनको देख चुके हैं, और बहुत सारे जो वेब सीरीज हैं उसमें भी हम लोग, अ, निवेदिता जी को देख और सराह रहे हैं। तो बहुत, अ, अ, वेलकम है आपका Nivedita ji guest in the house show में Film Ki Baat के।
Thank you,
Nivedita ji, it's a pleasure having you.
thank you for having me Sajeev ji.
It's a pleasure. मेरे साथ मेरी कुलीग, अ, दीपिका भी हैं, तो हम लोग आपसे कुछ सवालों का सिलसिला स्टार्ट करते हैं। तो, अ, शुरुआत हम लोग कर लेते हैं द बॉम्बे, bambai meri jaan से।
जरूर।
अ, ये एक रीसेंट वेब सीरीज है जो इस साल की one of the very best series कह सकते हैं परफॉर्मेंस वाइज अगर हम कहें तो। अ, इसमें आपका जो रोल था वो बहुत स्पेशल था। आप एक मदर हैं और साथ में एक वाइफ भी हैं, मतलब एज ए वाइफ भी आप जुड़े हुए हैं इस किरदार, इस पूरी कहानी के साथ, और एज ए मदर भी। और आपके पास एक डिफिकल्ट चॉइस है कि आप किसको सपोर्ट करें। एक तरफ, अ, हस्बैंड है जो, अ, जो राइट वे में चलना चाहता है और एक बेटा है जो गैंगस्टर बनना चाह रहा है। तो दोनों तरफ आपकी इंक्लिनेशन है और कहीं ना कहीं आप कंफ्यूज एक मदर हैं और कहीं ना कहीं बहुत स्ट्रॉन्ग डिसीजन भी आप लेती हैं फिल्म में आगे चलकर, सीरीज में आगे चलकर। तो ये बताइए, सीरीज के बारे में कुछ बताइए। और यहाँ पर एक और मैं आपको बताऊँ, एक और मैं अपने दर्शकों को बताना चाहता हूँ कि आप अपने रियल, अ, हस्बैंड के साथ इस सीरीज के अंदर ना, दोनों, आप दोनों ने हस्बैंड वाइफ का रोल किया है फिल्म के अंदर, kay kay menon साहब।
<laughs>
तो कैसा ये एक्सपीरियंस रहा, थोड़ा सा बताइए।
आ, सबसे पहले तो आ, bambai meri jaan के बारे में बताती हूँ कि जब ये sakeena जो मेरा किरदार है, जब इसके बारे में आ, मुझे पता चला या जिस जब मुझे इसके लिए चुना गया उस वक्त मुझे एकदम भी इल्म नहीं था कि sakeena के लिए आ, मुझे देखा जा रहा है। पर खैर sakeena happened to me and I am very glad that sakeena happened. मुझे इस किरदार को करने में बहुत मजा आया और अ, एक कुछ ऐसा हुआ कि अ, इस सीरीज को शूट करते, करने के साथ हम, हम सबके साथ एक बहुत इम्पोर्टेंट एक्सपीरियंस ये रहा कि हमने ये सीरीज शूटिंग जब शुरू की थी तो वो कोविड से पहले शुरू की थी और हमने बस शूट ही किया था, हार्डली डेढ़ दो हफ्ते की शूटिंग ही शुरू हुई थी और कोविड आ गया।
जी।
तो कोविड आया और सारी, सारी शूटिंगें बंद हो गई, जैसा आपको भी पता है, हम, हम सबकी पूरी, पूरी इंडस्ट्री बंद हो गई थी। तो शुरू में तो यही हुआ, किसी को भी अंदाजा नहीं था कि कोविड आ गया है तो कितना चलेगा, है क्या कोविड, सारी चीजें जो भी थी। तो वो पहला हल्का इंतजार और उसके बाद बढ़ते बढ़ते वो कुछ छह महीने का एक गैप आ गया। और, अ, हाँ, इसका भी किसी को अंदाजा नहीं था कि कहाँ जा रहे हैं हम, किस दिशा में जा रहे हैं, शूट शुरू हो भी पाएगी कि नहीं ये।
खैर फिर जब वापस, अ, छह महीने बाद हमने रिज्यूम की शूट, तो थोड़ा ही शूट किया, उसके बाद डेल्टा वेरिएंट आ गया, तो वापस शूट बंद हो गई।
हाँ,
तो काफी सारे उतार चढ़ाव के साथ ये इस, अ, वेब सीरीज की शूट हुई है। तो जो स्टिपुलेटेड टाइम था हमारा, अंदाजन छह सात महीने में शूट खत्म हो जाएगी, वो करते करते फाइनली जब हमसे आप तक पहुंचा है ये वेब सीरीज, तो, अ, पांच साल बीत चुके हैं, अ, जिसमें साढ़े तीन चार साल लग गए उसको बनने में।
बाप रे।
अ, कई चीजें, मतलब इतना तो पता था ही, उसको एक साल तो हमें वैसे भी देना था क्योंकि पोस्ट प्रोडक्शन और जैसा आपने देखा उसमें काफी पीरियड सेट किया गया है और अलग-अलग फेजेस में है, वो sixties to seventies to eighties में करते चले गए हैं, तो उन सब में समय लगना ही था।
हम्म,
और बनने के बाद उसके पोस्ट प्रोडक्शन में, अ, काफी सीजी, कई प्रकार के जो टेक्निकल चीजें हैं उसको समय देना था, तो उसका हमें पता था कि स्टिपुलेटेड आठ महीने से साल भर तक जाएगा समय, बट हमको किसी को भी इस चीज का अंदाजा नहीं था कि शूट करने में उसको इतना समय लग जाएगा। और क्योंकि ये रुकते रुकते शूट हुआ है, एक तो कोविड की वजह से हमारी अड़चने आई, जब हमें शूट करने का मौका मिला तो, अ, साइक्लोन आ गया। साइक्लोन के चलते टॉक्टे साइक्लोन आया था, उसके चलते हमारे सेट का एक, अ, अहम हिस्सा उड़ गया, वो डिस्ट्रॉय हो गया, तो वापस हमको उसको रिकंस्ट्रक्ट करना पड़ा और फिर वापस रिकंस्ट्रक्ट करके फिर हमने शूट शुरू किया।
तो
उसके बाद वापस शूट रिज्यूम हुआ, फिर मॉनसून्स आ गए, तो बारिश और थंडरस्टॉर्म में एक सेगमेंट हमारा डैमेज हो गया सेट का, क्योंकि किसी को भी अंदाजा नहीं था कि इस सेट को हमें तीन साल तक खड़े रखना है। <laughs> तो करते करते फिर उसको रिकंस्ट्रक्ट किया गया।
<laughs>
तो कई सारे उतार चढ़ाव के साथ ये सीरीज बनी है। तो एज दे से ना that your hard work and perseverance pays, so सब के सब अपने फेथ को लेकर बंधे हुए थे, जुड़े हुए थे और सबने अपनी जान लगा दी कि बस अब इतनी दिक्कतें आई हैं कि इसे तो खत्म करना ही है और एक मुकाम पर पहुंचाना ही है।
yeah,
तो I guess वो हम सबकी एक कंबाइंड जर्नी रही और उसके वजह से ये सीरीज इसलिए अधिक स्पेशल हम सबके लिए रहा क्योंकि हम सब काफी जुड़ गए, हम सबकी जर्नी इतनी लंबी रही, जो सबने सोचा होगा कि छह सात महीने है, वो चार साल तक चलती रही हमारी जर्नी।
राइट.
तो हम सब काफी कनेक्टेड रहे एंड आज भी हम सब काफी एक बॉन्डिंग हो गई, एक स्पेशल बॉन्ड बन चुका है सीरीज की वजह से। तो इसलिए ये, अ, ये जर्नी एक बहुत खूबसूरत जर्नी रही है अपने आप में।
बिल्कुल, और वो पर्दे पर दिखता भी है। <clears throat> एक इसमें एक सीन है आपका क्लाइमेक्स में, जब ऑलमोस्ट जब आप अ, एक तरीके से केके से विदा लेती हैं और उससे पहले एक पूरा मोनोलॉग चलता है जहाँ पे केके सिर्फ एक्सप्रेशंस ज्यादा देते हैं और आपके संवाद है। थोड़ा सा उस सीन के बारे में बताइए, because real life husband के साथ आप वो सीन कर रहे हैं और वो सीन काफी इमोशनली चार्ज अप सीन है, लंबे डायलॉग्स हैं। थोड़ा सा बताइए उस सीन के बारे में, that is one of the highlight of the पूरी होल सीरीज।
Wow, thank you so much for calling it highlight. <laughs> But ये जरूर है कि उस sakeena जो किरदार है मेरा, उसकी जैसे आपने कहा हम सबने देखा है, उसकी शुरू से ही एक जद्दोजहद चलती चली आई है। और बहुत यंग एज में जब बच्चे छोटे थे उसने एक डिसीजन लिया अपने भाई को बचाने का, और उसको नहीं पता था कि भाई को बचाने के चलते उसका पूरा परिवार ही एक इतने बड़े 360 डिग्री टर्न हो जाएगी उसकी लाइफ और पूरे परिवार की लाइफ।
हम्म। Percussions.
तो अ, ये सीन जिस समय आता है तब अ, कई साल गुजर चुके हैं, लेकिन अ, और sakeena ने कभी इस चीज को जाहिर नहीं किया है कि she somewhere guilty about the fact that she saved her brother, और कहीं ना कहीं वो अपने आप को इस चीज के लिए जिम्मेदार मानती है।
Right. हम्म।
एक पहले भी कहीं दारा जब बड़ा हो चुका है, दारा के साथ भी उसने जिक्र किया है एक जम-, समय पे कि जब तुम जो भी रास्ता लो, एक कहानी में एक टर्न आता है जब दिख रहा है कि बाप और बेटा दोनों अलग दिशाओं में जा रहे हैं, वहां पे भी आके sakeena इसको समझाती है दारा को कि तुम जो भी फैसला लो सोच समझ कर लेना, बिकॉज हर फैसले की एक कीमत होती है।
हम्म।
तो this is something which is playing on in her mind. और वो इस मुकाम पर आकर पहुंचता है कि बेटे की शादी होने वाली है और पानी सर के ऊपर जा चुका है पति के लिए, इस्माइल के किरदार के लिए, वो घर छोड़ के जा चुका है और इसको अपने परिवार को बांध के भी रखना है। परिवार में पहली बार इतने सालों बाद एक खुशी आई है और इसकी अपनी पशोपेश चल रही है कि जद्दोजहद है कि परिवार को जोड़ के रखना है कम वॉट में। और शुरू से ही sakeena को हम जैसे देख रहे हैं उसकी जर्नी यही रही है कि तुम लोग के जो भी झगड़े हैं, जो भी फसाद है, जो भी डिफरेंसेस है, वो घर के बाहर है।
Okay,
घर पे मेरा रूल चलेगा and we are family, come what may you have to stay united. ये उसका थंब रूल रहा है शुरू से। तो उसी को चलते sakeena, अम, इस्माइल से मिलने आती है और पहली बार sakeena को हम देखते हैं कि वो कम अपनी जो डिसीजन ले चुकी है उसको कन्फेस करती है और उसको ये तकलीफ इतने बरसों से खाए चले जा रही थी। उसको पता है कि उसने, अम, जो भी किया है और आज जो परिवार की स्थिति है शायद कहीं ना कहीं वो लार्जली जिम्मेदार है, बिन चाहे ऐसा हो चुका है सर्कमस्टेंशियली।
राइट.
वो लोड लेकर ही मैंने इस किरदार को एज sakeena उस सीन को परफॉर्म किया। और, अ, जब तक हम, क्योंकि हम लीनियर फैशन में जा रहे थे, पहले सिक्सटीज शूट किया, सेवेंटीज, फिर एटीज पर आए, तो काफी कुछ चीजें जो कहानी में हुई हैं वो मेरे किरदार के साथ एज एक्टर भी हो चुकी थी, तो उन चीजों को मैं एक्सपीरियंस कर चुकी थी।
Right.
अ, कई बार होता है हम शूटिंग में, अ, पहला सीन कोई आखिर सीन पहले करते हैं और फिर you know, पहले के सीन बाद में करते हैं, बट इसमें ऐसा था क्योंकि हमारा सेट भी हमारे साथ बड़ा हो रहा था, जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ रही थी, क्योंकि लोकेशन सेम है, हमारा घर भी अलग-अलग फेजेस से गुजर रहा था, तो वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट किरदार था, अ, हमारा घर इस कहानी में।
Right. Hmm. Right, right. Right, right.
तो क्योंकि वो हम लीनियर जा रहे थे तो कई चीजें मैंने ऑलरेडी एक्सपीरियंस की हुई थी, और जब इस मुकाम पर पहुँचे कि एकदम ही, आ, इस, आ, पति पत्नी ही अलग होने के, आ, मुकाम पर पहुँच चुके हैं, वो तकलीफ sakeena से सही नहीं गई। और उसको इस चीज का हमेशा से गिल्ट रहा है कि हमने सब कुछ, आ, एक तो ये गिल्ट कि मेरी वजह से परिवार में काफी चीजें उथल-पुथल हो चुकी हैं, मेरे पति की जिंदगी पूरी परिवर्तित हो गई, वो एक राइट पाथ लेकर चल रहा था और उसने मजबूरन कई चीजें उसको लेनी पड़ी, कई, अ, डिसिज-, डिसीजंस लेने पड़े जो नहीं चाहता है।
Right.
और दूसरा उसको ये खाया जा रहा है कि सदियों बाद एक परिवार में खुशी आई है, इस खुशी को मैं नहीं होने दूँगी, जाने दूँगी, गंवाने नहीं दूँगी, and my family needs to be together for this come what may. तो वही, अ, उम्मीद और वही इल्तिजा और उस हक से आती है, उसका हक तो गया नहीं है कभी भी, तो उसको पता है कि कम what में ये परिवार पे उसका हक है, तो वो सबका अमेलगमेशन लेकर ही वो इस्माइल के पास आती है। और, अम, और बस बाकी जो हुआ वो बस हो गया।
Super, super. इतनी
हमें कुछ, आ, काफी हद तक डायरेक्टर का ब्रीफ भी था शुजात का कि, आ, he was very specific about कि इस सीन को कैसे शूट करना है, जब आए हैं तो ऑलरेडी इन दोनों के बीच में तनाव है, तो ये शुजात जी का खुद का, अ, अ, ज-, अ, डिसीजन था कि कोई आसपास नहीं बैठेगा, आप दोनों, दोनों अलग-अलग बैठे रहेंगे और आप अपनी बात कह रहे हैं और इस्माइल अपनी बात कह रहे हैं और सुन रहे हैं, और जो भी हो रहा है उन पे क्या गुजर रहा है वो that was, uh, Shujaat's decision.
इतनी क्लैरिटी है आपके, आपको लेकर कैरेक्टर को, तो फिर ऑब्वियसली वो सीन अच्छा होना ही था। Super, super. <laughs> अ, आपकी एक और मूवी इस, इस साल आई है, Thevaccinewar.
Thank you so much.
Vaccine war जो है आपकी इस साल एक मूवी आई है, अ, तो उसके बारे में, अ, अ, दीपिका बात करना चाहेंगे क्योंकि दीपिका ने वो मूवी देखी, अनफॉर्चुनेटली मैं अभी तक देख नहीं पाया हूँ, तो दीपिका प्लीज।
जी कोई बात नहीं, आप देख लीजिएगा।
हेलो।
<laughs>
<laughs> हेलो निवेदिता जी। अ, सबसे पहले तो जैसे अभी bambai meri jaan की बात हो रही थी, हाय, तो मैं एक चीज उस, अ, चीज से पूछना चाहूँगी कि रियल लाइफ और रियल लाइफ एक्सपीरियंस, अगर हस्बैंड वाइफ का रोल है और आप उसमें, तो क्या वो कंफर्टेबल या इजी होता है या डिफिकल्ट आपको शूट करना रियल और रियल लाइफ में अगर दोनों पार्टनर हैं?
हेलो, हेलो दीपिका जी, हाय।
I would say easy या डिफिकल्ट कुछ भी नहीं होता है, बिकॉज फ्रैंकली स्पीकिंग हम दोनों प्रोफेशनल एक्टर्स हैं। तो सेट पे जब हम हैं उस वक्त मैं इस sakeena हूँ, वो इस्माइल हैं, और वहां पे, अ, जो भी हमारा इक्वेशन है एज sakeena एंड इस्माइल, वो इक्वेशन पर्सनल लाइफ में तो है नहीं, तो वहां पे हम एक किरदार हैं। So, uh, I wouldn't say it was easy और it was difficult to be the, uh, same couple. इतना जरूर है क्योंकि, uh, हम दोनों ही ट्रेंड एक्टर्स हैं और काम कर चुके हैं, तो इस चीज की हमें कभी दिक्कत नहीं आई और ना ही ये हमारे लिए, अ, कभी बाधा बनी कि अरे हम दोनों पर्सनली अलग, अ, तौर से एक दूसरे को जानते हैं। अगर मैं कहूँ तो हो सकता है कि शायद ये एडवांटेजेस ही रहा है, बिकॉज, अ, एक आध बार ऐसे भी मौके आए हैं कि जब हम अपने आने वाले सीन या अपने किरदार के बारे में, अ, यू नो साथ शूटिंग में जा रहे हैं तो कार में भी डिस्कस कर पाए, या कभी या हाँ, वरना हम दोनों की स्क्रिप्टें अलग-अलग होती हैं।
डिस्कस कर the same sense I was asking कि इजी, तो इसी सेंस में मैंने पूछा था कि कभी
So yeah, the only plus was that, uh, yeah, so the only plus was which was rare because, uh, हम, uh, हम दोनों की शूटिंग रिक्वायरमेंट्स भी अलग थी।
yes ma'am, carry
कई बार ऐसा था जिसमें सिर्फ मेरी जरूरत है और, uh, इस्माइल के किरदार की जरूरत नहीं है, तो हमारी शूटिंग अलग-अलग दिनों पर भी हुई। तो कुछ एक आध दिन ऐसे थे जिसमें हम दोनों की रिक्वायरमेंट एक साथ थी, तो उन दिनों में कभी-कभार ऐसा हुआ कि हम शूट पे भी साथ गए एक ही कॉल टाइम पे, तो हमें वो एडवांटेज मिल गया कि हमने थोड़ा बहुत सीन के बारे में डिस्कस कर लिया। पर इसके अलावा ना ही वो कठिन था ना आसान था। इट वाज प्योरली, अ, मैं इस कदर मैं उस वक्त sakeena सेंट्रिक थी और आई थिंक के के इस्माइल सेंट्रिक थे कि हमारे लिए सिर्फ इस्माइल और sakeena और कहानी ही सबसे इम्पोर्टेंट था। <laughs>
बेस्ट है। और वैक्सीन वार की अगर बात करते हैं तो मैम वैक्सीन वॉर कुछ मैं कहूंगी कि रिलेटेबल भी, जैसे हमारी लाइफ दो सालों में गुजरी है, तो जब आप ये सीरीज कर रहे हो, एक तो सबसे पहले एक पूरा साइंस बैकग्राउंड, मेडिकल और ये वो, उसमें आपको क्या कोई परेशानी आई?
Yeah.
और जो आपके कॉस्ट्यूम्स मैंने देखे, हमें देख के ही ऐसे लग रहा था कि दम घुट रहा होगा या किस तरह से मैनेज किया होगा, पहनना कैसे होगा। तो बहुत सारे सीरीज देखते हुए एक्टर्स के लिए भी क्वेश्चन निकल के आते हैं कि उनके लिए कितना मुश्किल रहा होगा इस कॉस्ट्यूम में शूट करना या बात करना, कैसे मैनेज किया और क्या-क्या आपकी प्रॉब्लम्स आए या कितना आप रिलेट कर पाए उस कोविड को इस वैक्सीन वॉर को शूट करते हुए।
You know, vaccine war मेरे लिए एक बहुत ही स्पेशल एक्सपीरियंस है। जब हमने uh, फिल्म की शूटिंग शुरू की, एक तो ये uh, फिल्म रियल कहानी पे निर्धारित है। डॉक्टर भार्गव हैं जिन्होंने गोइंग वायरल बुक लिखी है, उसके बुक पर ही बेस्ड है, इस बुक पर ही बेस्ड है ये फिल्म। बट uh, कई चीजें काफी रिसर्च किया गया है और uh, बहुत सारे ऐसे पहलू थे जिसके बारे में मुझे जानकारी नहीं थी। इनफैक्ट कई हम सबको, बिकॉज साइंस मेरा डोमेन नहीं है, एक तो मैं साइंस स्टूडेंट भी नहीं रही हूँ, so art has been my forte. तो कई चीजें थी, शूट के दौरान कई चीजों की जानकारी प्राप्त हुई और जो टेक्निकल हैवी फंडा साइंटिफिक टर्म्स हमने जिनकी भा, जो भाषा यूज की है वो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट रहा मेरे लिए, बिकॉज इट वाज इम्पोर्टेंट कि मैं जब एज अ scientist वार्तालाप कर रही हूँ तो ऐसे ही होना चाहिए जैसे मैं और आप चाय पे बातचीत करते हैं कि आज मौसम कितना अच्छा है और आज लगता है बारिश होगी, तो वैसे ही हमें बात करना होता है कि you know make four aliquots और इसके रियल टाइम पीसीआर एम्पलीफिकेशन निकाल दो। तो ये सारी <laughs> बातें करना, समझ के और बोलना, उसमें थोड़ी मेहनत थी क्योंकि ये मेरी आमूमन रोजमर्रा की भाषा नहीं है। So I have to first take the language in and कई बार हुआ कि हम लोग शूट कर रहे हैं और अच्छा एडजुवेंट है कि सबजुवेंट है, तो <laughs> उसमें कंफ्यूजन रहा। अरे अरे रुको रुको, मैंने गलत शब्द का प्रयोग किया या गलत शब्द गलत सेंटेंस में डाल दिया है। इतना हम लोग एक आध जगह ऐसे भी फंसते थे, बट बहुत मजा आया to play a scientist. And uh, दूसरी बात ये कि जब हम फिल्म के शूट कर रहे थे तो कई चीजें इतनी सारी परतें खुलती हैं। हमने फिल्म तो दो ढाई घंटे में आप कितना ही दिखा पाएंगे, जितना भी देखा है उसका भी काफी डिटेल्ड स्क्रिप्ट रहा है और कई चीजें हम शूट भी कर चुके थे जो फिल्म में हम अल्टीमेटली नहीं दिखा पाए, बिकॉज वो करते तो फिर चार घंटे की फिल्म बन जाती शायद। बट उसमें एक चीज यही रहा कि मेरे लिए आंखें ये खुली कि इन हमारे जो scientist थे उन्होंने अपनी पर्सनल लाइफ को एकदम परे रख के इतना कुछ अचीव किया इतने शॉर्ट स्पैन में, एक इतना हार्ड कोर, एक ऐसा स्ट्रॉन्ग डेडलाइन रहा है कि we have to come up with a vaccine. और उसमें क्या-क्या उन्होंने दिक्कतें की, हाँ, मतलब क्या-क्या रोजमर्रा में उनकी लाइफ में दिक्कतें आ रही थी, और it was a challenge for all of us. मतलब scientist हैं तो ऐसा नहीं है कि उनको भी पूर्ण जानकारी थी, कोविड क्या चीज है किसी को पता ही नहीं था। तो उस, उस दौरान इन सारी चीजों के साथ स्ट्रगल करते हुए एक कमाल का एक वैक्सीन आना जिसका हमने ऐसा आ, मतलब जिसका सक्सेस रेट प्रमाणित हो चुका है, इस कदर पहुंच चुका है, हमने ग्लोबली भी पहुंचाया लोगों तक। ये सारी छोटी-छोटी चीजें जब मैं स्वयं एज डॉक्टर प्रज्ञा शूट कर रही थी तो कई चीजें मुझे छू गई, और ये भी देखकर कि इनकी पर्सनल लाइफ को इन्होंने कितना, हर scientist की लाइफ में उनकी अपनी दिक्कतें थी, सो you know जैसे मेरा किरदार है, मेरे परिवार में जो दोनों बच्चे हैं, जो बेटी है उसकी, वो सच है डॉक्टर प्रज्ञा की daughter, she was having some eye issue, तो वो सारी चीजों को you know side में रखकर पहले साइंस, पहले वैक्सीन क्रैक करना है और दिन रात जगे रहना। और जैसा आप वो सूट की बात कर रही थी, तो आ, वो जो कॉस्ट्यूम मैंने पहना था, उस कॉस्ट्यूम को पहन के मुझे पता चला कि आ, जब ये scientist लोग उस कॉस्ट्यूम में थे, एक तो हमने फिल्म में दिखाया है कि उसका प्रोसेस कैसा रहा है, पचास तरह से आप अपने आप को पहले सैनिटाइज करते हैं, उसके बाद मेन चेम्बर में घुसते हैं, और जब आप बाहर आते हैं तो भी अलग-अलग स्टेप्स हैं अपने आप को सैनिटाइज करने के, जिससे कि ना आप बाहर का कोई भी कीटाणु अंदर लेकर आए और ना ही लेकर जाएं। इतना इतना ज्यादा उन लोग का इंट्रिकेट डिटेल्ड रहा है। एंड वो जो सूट था, वो सूट तो मैंने शायद हार्डली सात आठ घंटे नौ घंटे शायद पहना होगा मैक्सिमम शूट के दौरान, पर हमारे scientist वो सूट पहनकर तीन तीन दिन तक अंदर ही थे। सो, जब मैंने खुद इतना भारी भरकम सूट लिया एंड I knew कि how difficult it was to breathe and they had to totally be under that mask, and सारे टॉकी, खाली वॉकी टॉकी लगी रहती थी, जिससे कि आपकी आ, आप, हाँ सांस भी आप कुछ एक्स्ट्रा ना लें कोई भी। तो मैंने यही सोचा कि यार कमाल है यार, हमारी साइंस इतना आ, इस कदर प्रोग्रेस कर चुकी है और इस कदर साइलेंटली हमारे scientist लोग काम किए जा रहे हैं जिसकी हमें कोई जानकारी नहीं है। और वो कर दिया और वैक्सीन भी बना दिया और हम सबने धड़ाधड़ अपनी वैक्सीनें ली, हम और आप आज बैठ के वार्तालाप कर पा रहे हैं thanks to them.
Yes, seriously.
So that has been an eye opener for me and it has been a very enriching experience for me.
All this. True, uh, for normal people also, ये वही है कि आपकी रिस्पेक्ट scientist के लिए कितनी बढ़ जाती है, और सेकंड कि आपको ये एहसास ही नहीं होता है कि क्या-क्या प्रोसेस से गुजर के आपके पास एक वैक्सीन आई है। तो इस तरह की अगर सीरीज नहीं आती है या कुछ है तो आम जनता को ये सारी चीजों का कोई पता ही नहीं चलता।
Exactly.
तो जैसे आप कह रहे हो आपने एक्सपीरियंस किया वो कॉस्ट्यूम, तो वो हमें आपके लिए लग रहा था कि आपने कैसे शूट किया और आपने उनके लिए कनेक्ट, अ, एक्सपीरियंस किया।
Yeah, exactly. Uh-huh.
तो ये कनेक्शन है कि कितना रियल आप एक, अ, व्यूअर से कनेक्ट कर पा रहे हो इस चीज को, तो that's awesome.
Uh, nanapatekar जी के साथ तो काम करके मुझे बहुत मजा आया। Uh, we all know he's such a fine actor. तो एक मुझे बहुत अच्छी चीज उनसे सीखने को मिली कि, uh, जो मैंने उनके साथ देख के ऑब्जर्व किया, कि वो आज भी इतने सक्सेसफुल एक्टर हैं, इतने मजे हुए एक्टर हैं, we all know him, but he doesn't take his work casually. Set पे जब हैं तो वो ऑलवेज प्रिपेयर्ड हैं और uh, कभी भी उन्होंने uh, कि हम रिहर्सल नहीं करेंगे, because एक ये सारी जो डोमेन रही है ये हम सबके लिए भी थोड़ी नया डोमेन रहा है, ऑल ऑफ अस एंड सारे फैक्ट्स हैं। सो, हम किसी भी प्रकार के शब्दों को इम्प्रोवाइज नहीं कर सकते हैं, जो साइंटिफिक टर्म्स हैं उन्हीं साइंटिफिक टर्म्स का प्रयोग करना है। और तो कई सारे सीन्स जो हमारे थे उसमें आ, नाना ने कभी भी ये नहीं कहा कि अरे मैं तो कर लूंगा। मैंने हमेशा देखा कि वो खुद अपनी लाइनों के साथ इतना जुड़े रहते थे, अपनी स्क्रिप्ट के साथ इतना होमवर्क करके रखते थे अपनी लाइनों के साथ। तो दैट वाज रियली इंस्पिरेशनल कि इस समय तक, इस मुकाम पर पहुंचकर भी उन्होंने इतने सीरियसली uh, अपने काम को ले रखा है and it is so inspiring. So बहुत बहुत अच्छा लगा मुझे ये देखकर। बल्कि कई बार ऐसा होता था कि uh, मेरा खुद का सीन भी नहीं है लेकिन नाना सर का सीन है तो मैं मॉनिटर के सामने चली जाती थी जिस दिन अगर मैं सेट पर हूँ। I would love to see his work and just take it all so much in, you know. तो uh, जो मेरा खुद का भी हमेशा एक प्रोसेस रहता है, ऐसा नहीं है कि मेरा सीन खत्म हो गया तो मैं वैनिटी में जाके बैठ जाती हूँ। मुझे अच्छा लगता है सेट पे रहना, सेट पे क्या चल रहा है, किस प्रकार का वातावरण है, बिकॉज उससे आप जुड़े रहते हो। सो uh, और फिर जब uh, अच्छे एक्टर्स हैं सामने कर रहे हैं तो ऑलवेज इतना कुछ एनरिचिंग uh, हो रहा है आपके आंखों के सामने। तो मैं अक्सर सेट पे ही रहती हूँ यदि मेरा काम नहीं भी है और अच्छे एक्टर्स हैं तो it is so much to uh, uh, just learn from them and just अपने जीवन को थोड़ा एनरिच कर लेती हूँ। <laughs>
सो Nivedita जी, हम आपकी जो अभी रिसेंट आई है दो दो कंटेंट जो आपके रिसेंटली आए हैं उसके बाद हम कर चुके हैं। थोड़ा सा आप अपने बारे में बताइए, हम जानना चाहते हैं आपका जी जर्नी जो आपकी रही है। हम जानते हैं कि आपने आपका जो बैकग्राउंड है वो थिएटर बैकग्राउंड रहा है, बट ये शुरुआत हुई कहाँ से थी? जो एक्टिंग जो है वो आप कहाँ से शुरुआत हुई? क्या फैमिली में कोई इस तरह का एटमॉस्फेयर था या क्या था? थोड़ा सा अपने बारे में बताइए हमें।
हाँ, एक्चुअली uh, परिवार में शुरू से ही कल्चर uh, का रहा है एटमॉस्फेयर। और uh, मेरा पर्सनल, मैं बहुत क्लीशे साउंड होता है <laughs> normally, but it's a fact कि मैं स्कूल के टाइम से ही ऑलवेज थिएटर में बहुत एक्टिव रही हूँ। तो कॉलेज या स्कूल का भी कोई भी एनुअल डे फंक्शन है, कुछ भी है, I have always been actively involved in the theatre scene right from my school days. और uh, वो कॉलेज में भी कंटिन्यू रहा। और साइमल्टेनियसली बीइंग अ बंगाली, हमारे durgapuja फेस्टिवल के दौरान तीन दिन जो durgapuja होती है जिसमें मेन सप्तमी, अष्टमी, नवमी, तीन दिन होते हैं। सो वहाँ बंगाली क्लब में, मैं lucknow से हूँ, lucknow में बंगाली क्लब है जहाँ मोस्टली सबसे ज्यादा हमारा हब रहा रहता था durgapuja के दौरान, मीटिंग पॉइंट, सेलिब्रेशन पॉइंट। तो वो तीनों दिन ना शाम को नाटक हुआ करते थे, बंगाली नाटक, जिन्हें देखने हम सब जाते थे, मेरे परिवार और मैं भी। एज अ चाइल्ड मैंने हमेशा कोई नए नए नाटक देखे हैं, बंगला नाटक हुआ करते थे उन तीन दिनों। तो मेरी हमेशा एक इच्छा रही थी कि बड़े होके मुझे भी उस स्टेज पर जाना है और मुझे भी वो नाटक करना है जो आप, हम लोग सब देख रहे हैं, आ, मेरी फैमिली, रिलेटिव्स और पता नहीं सब लोग कहाँ कहाँ से। एंड uh, एक बार कभी मैंने इच्छा जाहिर की कॉलेज के साथ साथ ही, पढ़ाई के साथ साथ ही, कि मुझे भी करना है। uh, फिर मुझे एक नाटक करने का मौका मिला, बंगला नाटक किया मैंने और वो किया और उसकी काफी सराहना मिली उससे और लोगों को लगा कि अरे इसे तो करना चाहिए। तो काफी परिवार में भी प्रोत्साहन रहा और बंगला नाटक तो वो नाटक भी परिवार के एक्सटेंडेड परिवार ही थे, मीन्स पापा के अंकल और वहाँ के जो लिटरेरी थिएटर सर्किट के लोग थे, जो जिनको काफी जो नाटक के दिग्गज थे, तो उनके साथ मुझे थोड़ा काम करने का मौका मिला in terms of which was outside my school and college. तो एक तरह से I could say कि थोड़ा एक एमेटर प्रोफेशनल लेवल का थोड़ा एक चस्का मिल गया। और फिर कॉलेज में मेरा एक एनुअल डे फंक्शन था जिसमें बाहर से थिएटर ग्रुप आए थे। हमारे काफी चर्चित थिएटर डायरेक्टर हैं सूर्य मोहन कुलश्रेष्ठ, वो आए थे वहाँ पे एक नाटक करने मेरे कॉलेज में। कॉलेज का नाम है IT college, Isabella Thoburn college. वहाँ आए थे और उन्होंने एक नाटक प्रोडक्शन उन्हें प्रिपेयर करना था for our college annual day, तो किया और उसमें उन्होंने ब्रेख्त का नाटक था कॉकेशियन चौक सर्कल, जिसका कि हिंदी रूपांतर स्टेज किया था उन्होंने, खड़िया का घेरा नाटक का नाम था। और उसमें मैंने किया और कॉलेज एनुअल डे फंक्शन, वो बाहर से भी कई लोग आते हैं, सिर्फ कॉलेज का हिस्सा नहीं होता है, वो करके काफी दूरदर्शन और आउटसाइड पीपल वो उन्होंने भी आके नाटक देखा और उससे मुझे दूरदर्शन के नाटकों में और दूरदर्शन के सीरीज में काम करने का मौका मिला। उससे मुझे वहां से इनवाइट्स आने लगे और फिर वहां से one thing led to the other और मेरी जर्नी शुरू हुई।
अच्छा।
लेकिन अ, उसके बाद मेरा थोड़ा प्रोफेशनल थिएटर का रास्ता खुल गया after doing that college day function. फिर उसके बाद नाटक तो मैं शुरू से ही करती रही थी, करके फिर हमने इंटरनेशनल थिएटर फेस्टिवल्स और ट्रैवल करना शुरू किया नाटकों के साथ। और सूर्य मोहन कुलश्रेष्ठ जी के साथ मैंने आफ्टर कॉलेज भी उनके साथ नाटक किए, उनके साथ ट्रैवल भी किया। तो प्रोफेशनल थिएटर के लिए मेरा रास्ता खुल चुका था और थिएटर ही आपका मेरा नोटिस होता चला गया और उसी से मेरे टीवी के ऑफर्स आने लगे और टीवी का काम भी शुरू हो गया।
और फिर बम्बई आने का तो कुछ ऐसा रहा कि एक सीरीज, एक सीरियल उन दिनों एक शूट करने के लिए बॉम्बे की एक टीम आई थी lucknow, और उन्हें lucknow के एक्टर्स चाहिए थे और जहाँ lucknow की भाषा और जबान हो lucknow की। मैंने ऑडिशन दिया और काम हो गया, सिलेक्शन हो गया। फिर उस सीरीज में मैंने काम किया और उससे फिर मैं, क्योंकि वो बम्बई की टीम थी और पूरा सेटअप बॉम्बे का था, खाली एक्टर्स यहाँ के थे lucknow के, दो तीन एक्टर्स थे। और उस समय I was still studying in college, तो वो सीरीज की मैंने शूटिंग शुरू की और हो गया। और फिर वो जब रिलीज हुई तो उस दौरान वो काम देखकर मुझे बम्बई से भी काफी अलग पोडियम मतलब सीरियल्स के और ऑफर्स आने लगे काम, तो मैं काम लेकर फिर बम्बई आई और पढ़ाई फिर भी मेरी चल ही रही थी। तो मैं यहाँ आती थी, शूट करती थी, फिर I went back, I finish my studies और फाइनली uh, सब खत्म करके then I shifted bag and baggage और फिर यहाँ पे पूर्ण रूप से uh, अपनी स्ट्रगल <laughs> शुरू की।
सो, uh, kay kay sir कहाँ मिले, थिएटर में ही या कैसे? <laughs> थोड़ा सा बताइए।
थिएटर, थिएटर में ही मिले और uh, फिर मैं बम्बई आकर, हम बम्बई शिफ्ट हो गए थे और यहाँ पे भी मैं काम ढूंढ रही थी। ऐसा तो था नहीं तब, वो जमाना ऐसा नहीं था कि वेब भी है और टीवी भी है और दस हजार यूट्यूब के भी ऑप्शंस हैं और मतलब काम बहुत लिमिटेड था, ऑप्शंस लिमिटेड थे। तो उस दौरान उसी में what best you can do and what you want to do was a longer wait, because काम तो आता है बट आपको किस प्रकार का काम करना है, आप क्या करना चाह रहे हैं, उसके लिए थोड़ा समय लगता है।
hmm.
जो रही है हम, I think her actor की वो जर्नी रही है। तो wait and wait for the next and pick and choose, जो मेरी जर्नी रही है वही चलती रही। और uh, जब मैं बॉम्बे शिफ्ट हो गई तो नाटक, क्योंकि मैं काफी सक्रिय रूप से lucknow में कर रही थी, यहाँ मैं नाटक के लोगों को अधिक मेरी जानकारी नहीं थी, जानती नहीं थी लोगों को, तो साल भर के करीब हो चुका था और मुझे नाटक करने का रास्ता नहीं दिख रहा था कि मैं किसके साथ जुड़ूं और किन के साथ जाकर मैं प्लेस करना शुरू करूं। और इत्तेफाक हुआ कि मैं एक सीरियल की हमारी एक रीडिंग थी, प्रेजेंटेशन था, यूटीवी चैनल था उस समय, तो एक कोई सीरीज कर रहे थे हम, उसके लिए जो मेन किरदार थे शो के, चार पांच मेन इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स, हम सबको एक रीडिंग करके प्रेजेंटेशन देना था चैनल को। तो पूरी टीम गई, उसी में <clears throat> मैं अपना रीडिंग कर रही थी और मकरंद देशपांडे जी भी एक किरदार थे उस कहानी में। तो उन्होंने मेरी रीडिंग देखी और रीडिंग का जब सेशन खत्म हो गया, रीडिंग के बाद उन्होंने कहा कि मैं एक नाटक कर रहा हूँ, तुम करना चाहोगी? मैंने कहा yes, why not, I was looking forward to it. तो मैं मकरंद के रिहर्सल्स पे गई, मकरंद जी के साथ नाटक शुरू किया और उसी नाटक नाटक के दौरान मैं के के जी से मिली, क्योंकि के के भी उस नाटक का एक हिस्सा थे, मकरंद के नाटक में ही वो भी एक एक्टर थे। तो हमारी मुलाकात थैंक्स टू मकरंद देशपांडे हुई।
हम्म।
<laughs>
<laughs> ओके, ओके। सो आप लोग घर में भी, मतलब, अ, सीधी क्वेश्चन है थोड़ा सा, लेकिन क्या घर में भी आप लोग डिस्कस करते हैं स्क्रिप्ट वगैरह, या घर, घर में लेके ही नहीं आते हैं शूट का काम, कैसे करते हैं? मतलब थोड़ा सा क्यूरियोसिटी है जानने की। <laughs>
नहीं नहीं नहीं, हमारा जीवन ही हमारा काम है एक्चुअली।
ओके।
हमारा जीवन ही हमारा काम है। तो अ, काम इतना अहम हिस्सा है हमारी लाइफ का, तो इट्स लाइक काम की बातें ना हो तो आधी बातें तो काम से ही सारी रिलेटेड होती हैं। उसमें ये नहीं होता है कि हम दोनों एक दूसरे के काम के बारे में ही बात कर रहे हैं, बट काम से ही संबंधित बातें होती हैं, क्योंकि हमारे कॉमन इंटरेस्ट हैं, हमारा प्रोफेशन कॉमन है, तो हमारे पास बहुत प्लेथोरा ऑफ टॉपिक्स होता है डिस्कशन का, बातें करने का, फिल्में देखने का या किसी भी चीज को एनालाइज करने का।
राइट। हम्म।
हम लोग का थैंकफुली प्लेटफॉर्म कॉमन है, तो हमारे पास बहुत जिलियन टॉपिक्स होते हैं वार्तालाप के। कोई अच्छी परफॉर्मेंस देखते हैं तो अच्छा लगता है, चीजों हम दोनों एक दूसरे के कामों को क्रिटिसाइज भी करते हैं and we look forward to that criticism. कई चीजें हैं, तो काम तो हमारे जीवन का हिस्सा है। <laughs>
Two thousand, two thousand twenty three आप दोनों के लिए बहुत अच्छा गया है, राइट? क्योंकि के के सर की भी, अम, लव ऑल मूवी आई है, which is very fantastic movie, मतलब बहुत बढ़िया लगी मुझे वो फिल्म वो। देन रेलवे मैन आई उनकी, bambai meri jaan आई, आपकी भी एक सीरीज आई, एक फिल्म आई। सो ये जो ईयर था इसको मतलब किस तरह से देखते हैं और आने वाले साल के लिए क्या प्लानिंग्स है?
अ, देखिए, मेरा ये मानना है कि हाँ, अ, कुछ चीजें बस हो जाती हैं। जैसे कि अब प्लान तो नहीं था कि bambai meri jaan भी इसी साल <laughs> रिलीज होगी, इरादा तो यही था कि बहुत पहले रिलीज हो जाती, तो अब वो सर्कमस्टांसेस ऐसे हुए कि वो अब रिलीज हुई है।
हाँ। हम्म।
वैक्सीन वॉर को इसी साल रिलीज होना था, बट इत्तेफाक यही हुआ कि दोनों बैक टू बैक रिलीजेस हो गई हैं। bambai meri jaan आई, उसके तकरीबन एक हफ्ते बाद वैक्सीन वॉर भी रिलीज हो गई। सो कुछ चीजें ना आ, आप बस छोड़ देते हैं जो आपके कंट्रोल में नहीं है। एज एन एक्टर हमारा काम ये होता है कि हम बस काम करते हैं।
राइट।
अब वो किस समय रिलीज होनी है या उसका टाइम क्या है वो हमारे कंट्रोल में नहीं है। सो आई वुड जैसे कि एक अच्छा इत्तेफाक बन गया आ, कि अचानक चीजें आ गई। आ, अब आगे का देखते हैं, it can't be planned, but कुछ ना कुछ चलता रहता है। वो कब रिलीज होगा और किसके साथ कब क्लैश होगा, वो गुड है कि बैड, आई डोंट नो। फिलहाल तो इट्स, इट्स पॉजिटिव कि दोनों चीजें एक साथ आई, अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे आई और, अ, दोनों को ही अपनी अपनी जगह सराहना मिल रही। So that's very encouraging.
Right. ये निवेदिता जी एक रैपिड डाउन कर लेते हैं, जो भी आपके माइंड में फटाफट से आ जाता है। So it's yes, only fun.
या या I am scared of your rapid round, I hope.
<laughs> ओके।
ओके।
अम, चलिए, आपकी लाइफ पर अगर मान लीजिए कोई सीरियल बनता है तो उस सीरियल का नाम क्या होगा और अ, किस एक्ट्रेस को आप अपनी बेस्ट फ्रेंड के रूप में देखना चाहेंगे उसमें?
<laughs> अव्वल तो मैं चाहूँगी कि मेरे लाइफ पे सीरियल ही ना बने, सो फुल स्टॉप। <laughs> ऐसा कुछ, ऐसा कुछ एग्जाम्पलरी नहीं है कि लाइफ पे सीरियल बने, इट्स परफेक्टली फाइन।
फुल स्टॉप, फुल स्टॉप अपने आप में एक टाइटल है।
<laughs> It's perfectly fine.
नहीं, नहीं, उसका, उसका title full stop.
मैं चाहूँगी कि मैं दूसरों ही की लाइफ की सीरीज देखती रहूँ। अ, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं होगी कि मैं अपनी लाइफ की सीरीज देखना चाहूँ। <laughs> जब मुझे दिलचस्पी नहीं है तो जनता को भी नहीं होनी चाहिए।
<laughs> अच्छा, ठीक है। तो अगर मान लीजिए आपको कोई भी एक कैरेक्टर प्ले करने का मौका मिले, चूज करने का मौका मिले, कोई, कोई हिस्टोरिकल कैरेक्टर प्ले करने का, तो कौन होगा? कोई भी हिस्टोरिकल मतलब कोई भी हो सकता है, आई मीन कोई पुरानी हिस्ट्री में जाने की जरूरत नहीं, कोई भी, कौन होगा?
वाओ, इस सवाल के लिए मैं प्रिपेयर्ड नहीं हूँ क्योंकि मैंने कभी ऐसा सोचा नहीं है कि कौन सा हिस्टोरिकल कैरेक्टर मैं निभाना चाहूँगी।
ओके, फटाफट से जो माइंड में आता है कोई भी।
एक्चुअली कभी नहीं सोचा है मैंने, नेवर।
नहीं, अभी जो फटाफट से माइंड में आता है।
That's what I am saying. आपने प्रश्न पूछा लेकिन ये कभी आया ही नहीं मेरे माइंड में, so I don't know. Historical तो नहीं कहूँगी, but I would like to say कि कुछ कॉम्प्लेक्स किरदार करने की डेफिनेटली, uh, चाह रहेगी। I don't know historical, but some great films that we have seen, uh, उस प्रकार के कुछ किरदार करने हों तो बहुत मजा आएगा। Uh, there are many. I mean, I won't be able to pinpoint right now any. <laughs>
चलिए, किसी लिविंग और डेड पर्सन के साथ आप
मुझे खाली दिलचस्पी ये रहती है कि किरदार कॉम्प्लेक्स हो, लेयर्ड हो।
प्लेयर्ड हो, ओके। अच्छा चलिए, तो, अम, आपकी फेवरेट कोई चाइल्डहुड मेमोरी, बहुत फेवरेट है
बहुत फेवरेट बचपन की तो इतनी सारी मेमोरीज हैं कि फेवरेट तो बहुत सारी हैं।
जो जल्दी से दिमाग में आता हो?
I had a very, uh, childhood मेरा काफी, uh, फन फिल्ड और एडवेंचरस रहा है। सो, uh, बहुत सारी मेमोरीज जुड़ी हुई हैं। एक, uh, बहुत साधारण सी मेमोरी है जो मुझे बहुत अच्छी लगती है कि जब मैं स्कूल से आती थी कई बार और मम्मी घर पे नहीं है तो आंटी नीचे रहती थी और, अ, मम्मी कह, आंटी कहती थी कि बेटा मम्मी ने कहा है कि तू आज नानी के घर चली जा, और मैं बड़ी खुश हो जाती थी। <laughs> तो मुझे बड़ा मजा आता था कि वाह आज स्कूल से आई हूँ और मैं नानी के घर जा रही हूँ।
<laughs>
नानी के घर जाना मतलब full pampering and everything. So वो एक बहुत सुंदर मेमोरी रही है और मैं अपनी नानी से बहुत अटैच्ड हूँ, रही हूँ। अब नानी नहीं है। Uh, so yeah I can call that a very special memory for me of my childhood, नानी के घर जाना।
और मेमोरी, यस।
<laughs>
तीन शब्दों में अगर आप अपने आप को डिस्क्राइब करना चाहें तो वो तीन शब्द क्या होंगे? <laughs>
ओके, बाप रे, तीन शब्द कम नहीं है डिस्क्राइब करने के लिए।
नहीं, पांच ले लीजिए, पांच ले लीजिए। <laughs> पांच ले लीजिए।
<laughs> आ, क्या कहना, वेल, डेफिनेटली समवन, क्या शब्द का अगर चयन करूं तो I would say fitness conscious, fitness freak नहीं बट फिटनेस कॉन्शियस, फिटनेस मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हिस्सा है। Internal external total wellbeing basically. So fitness, I would say a fitness conscious person. Lust for life is something which is uh, my motto and which is one of my favorite books also, which I have read long time back while in college.
Oh wow, Van Gogh. <laughs>
So, uh, yeah, Van Gogh. Oh, wow, yeah, I'm glad you read it. So, uh, उस किताब से मैं काफी प्रभावित रही हूँ। I don't know why, but uh, बड़ा मजा आया। So I could say that I have that ring in me. Uh, तो लस्ट फॉर लाइफ अपने आप में दो शब्द का प्रयोग नहीं हो गया? <laughs>
Okay, good. <laughs>
But yeah, definitely. Uh, and uh, <laughs> uh, and what do I say? Uh, laughter pasand, jeevan pasand, pasand, which is again the same funda of lust for life, and just uh, live and let live.
Full of life.
That's important.
Okay, okay,
That's my motto.
okay.
<laughs>
कोई आपने लस्ट फॉर लाइफ का नाम लिया तो ऑब्वियसली आप you are fond of reading. Any favourite author?
You know, frankly, if I were to tell you, I have been, I have read ample earlier, but of late पढ़ना होता है तो खाली स्क्रिप्ट ही पढ़ पाते हैं हम लोग। <laughs> मैं अपनी बात कर रही हूँ। मेरे को रिसेंट किताबें मैंने बहुत कम पढ़ी हैं।
Right,
किताबें लेके रखती हूँ, शुरू करती हूँ, लेकिन खत्म नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि आजकल एक विजुअल मीडियम भी हमारे पास आ गया है।
exactly.
तो किताबें जो हम यहाँ पढ़ रहे हैं वो इधर भी, तो समय इतना लिमिटेड है, कभी मैं अ, किताबों को देख ही अधिक लेती हूँ और पढ़ कम पा रही हूँ, जिसकी मैं चेष्टा कर रही हूँ कि वापस I should find time to read. But definitely, and if I were to talk about my earlier book, something जिसने काफी छाप छोड़ी हुई है, तो Jonathan Livingston Seagull is one of, again, a very uh, beautiful book uh, which uh, has touched my life. So I could always go back to that book anytime.
Okay.
और उसके अलावा uh, मैंने प्रेमचंद की कहानियों से बहुत बहुत मजा आया। हमारे हिंदी काफी, मैंने सत्यजीत रे की काफी कहानियां पढ़ी हैं, उनके नॉवेल्स पढ़े हैं जो मुझे बहुत प्रेरित करते हैं। पढ़ने में बहुत अच्छा, मिट्टी से जुड़ी कहानियां हैं। दीवार पे एक खिड़की रहती है, मुझे उस कहानी से भी बहुत बहुत लगाव है।
हाँ, विनोद कुमार शुक्ल।
और जी, तो कहानियां मुझे आजकल मैं चेष्टा करती हूँ कि बड़ी नॉवेल्स पढ़ना मुश्किल हो पाता है, तो मैं अमेलगमेशन ऑफ बुक्स, कहानियां, स्टोरीज पढ़ लेती हूँ, लघु कहानियां। सो वो मेरे साथ हमेशा चलती फिरती रहती हैं <laughs> कहानियां।
सो, Nivedita जी, अगर आपको कोई अ, पुराना गाना इनेक्ट करने का मौका मिले तो वो कौन सा गाना होगा? कोई भी पुराना हिंदी गाना।
गाना आप मुझे कोई भी दे दे, मैं एनैक्ट, एनैक्ट में जरूर कर सकती हूँ, लेकिन यदि आप कहेंगे कोई पुराना गाना गा लीजिए तो वो मेरा डिपार्टमेंट नहीं है। <laughs>
वैसे हम अपने सारे गेस्ट को गवाते हैं।
एनैक्ट कोई भी गाना, आई वुड लव टू। हाँ, thank God मैंने पहले ही अपनी पेशी डाल दी कि बस <laughs> तो मुझसे गवाइए मत आप, और ना ही आप मुझसे कहें कि प्लीज अपना कोई फेमस डायलॉग, बिकॉज <laughs> मैं उस जोन की ही नहीं हूँ।
<laughs> ठीक है,
तो मेरा डायलॉग बोलना भी बस कहाँ, किरदार खत्म हो गया, हम आगे निकल गए।
तो कोई फेवरेट गाना जो आपको लगता हो? या राइट, कोई फेवरेट गाना जो मतलब आपको लगता है कि नहीं, बता दीजिए।
गाना मैं गा नहीं सकती हूँ, लेकिन एक बड़ा स्वीट सा गाना है। जी हाँ, एक बहुत बहुत सुंदर गाना है, बहुत पुराना गाना है, बट, अ, अक्सर मैं वो गाना गुनगुना लेती हूँ, जो है, अ, तुम्हें हो ना हो मुझको तो इतना यकीन है। Just, uh, it's just at the tip of my tongue always. I don't know why, but ये गाना मुझे बहुत पसंद है।
तो गुनगुना दीजिए थोड़ा सा। जस्ट फॉर द।
नहीं, मैं गुनगुना नहीं पाऊंगी, प्लीज। <laughs>
चलिए ठीक है, thank you so much Nivedita ji, बहुत सारा आपने समय निकाला हमारे लिए और इतनी सारी प्यारी प्यारी बातें करी, बहुत मजा आया आपसे बात करके। अ, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको पूरी हमारी टीम के।
Thank you for having me. Thank you, thank you Sajeev ji.